हलो अब्रीवन वालकम बैक टू माई चानल आज हम इस वीडियो में डिजाइनर स्लीप बतना ना बताएंगे तो हम यहाँ पे फूल स्लीप पे बनाएंगे तो इसके लिए हम यहाँ पे डवल फोल्ड करके रखे हैं कपड़ा को और फिर हम यहाँ ट्वैंटी टू इंच ले इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे फिर हम यहाँ पे सीधी लाइन खीश देंगे सीधी लाइन खीश लेने के बाद हम इसे कट कर लेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कट करके निकाल देंगे कट हो जाने के बाद हम इसे फिर से और एक बार फोल्ड करेंगे और यहाँ पे मेरा दोनों स्लीप निकल के आएगा तो यह हमारा फूर फोल्ड हो गया अब हम स्लीप का मार्क करेंगे तो हम यहाँ पे इसका चौड़ाय रख रहे हैं 9 इंच चूकि हम 34 साइज का यह बना रहे हैं फिर हम नीचे से 22 इंच पे निसान लगाएंगे सेम हम इस साइट पे भी 22 इंच पे निसान लगाएंगे और फिर इन दोनों निसान को मिलाते हुए हम यहाँ पे सीधी लाइन कीज़ देंगे हम यहाँ पे स्लिप डाउन ले रहे हैं 3.5 इंच चूकि यहाँ पे डिजाइन बनेगा इसलिए हम यहाँ पे 3.5 इंच लिए और 1.5 इंच हम स्लाइम आरजिन ले रहे हैं टॉप का स्लाइम आरजिन आपका जितना भी हो सेम हमें यहाँ पे भी स्लीप भी उतना ही लेना है फिर हम यहाँ पे स्लीप का सेब दे देंगे अब हम उपर से यहां पे टो इंच में निसाल लगाएंगे आप चाहे तो यहां पे धाई या तीन इंच भी रख सकते हैं मेरा थोड़ा सा टाइट हो गया था मतलब टाइट भी नहीं पर थोड़ा सा और लूज होता तो ज्यादा खुबसुरत देखता तो इसलिए हम आप लोग को बता रहे हैं कि आप लोग यहां पे ढाई या तीन इंच लेके मतलब यहां पे मार करें तो इस तरह से हम यहां पे स्लेव का सेप दे दिये हैं हम यहां पे हतेली को नापेंगे उसके बाद आपका जितना भी हो अप करेंगे और निसान लगाएंगे तो यह हमारा पूरी चारेंग जतना हो रहा था एप तुर। यह हम यहाँ पे स्लीब का सीव देंगे थोड़ा सा में यहाँ पे हलका सा राउंड लेते हुए स्लीब का सीव देना है इससे फिटिंग अच्छा आता है अब हम इनसे कट कर लेंगे तो देखिए यहाँ पे मेरा कट हो गया है तो इस तरह से हम यहाँ पे प्लीट बनाएंगे तो इसके लिए हम दो अंगूली रखते हुए प्लीट को बना रहे हैं इससे हमारा एक जैसा होगा इसी तरह से हम यहाँ पे प्लीट बनाते जाएंगे और पीन लगाते जाएंगे बाद में हम स्टीच करेंगे उस समय पीन को खोल देंगे तो इससे हमारा इधार उधार नहीं होगा कपड़ा तो देखिए इसी तरह से हमें यहां पर इस सारा प्लीट को बना लेना है आखरी तक अगर आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज गैज एक लाइक कर दीजिएगा और जो न्यू है वो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बैल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा मेरा न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मैं इस चैनल पे इसी तरह से लेटेश्ट, डिजाइनर, शूट, प्लाउज और भी बहुत कुछ लाते रहती हूँ तो इसी तरह से हम एक साइट का प्लीट कंप्लीट कर लेने के बाद इस साइट भी प्लीट को कंप्लीट कर लेंगे दोनों साइट का प्लीट यहां पे मेरा कंप्लीट हो गया है अब हम यहां पे नीचे पे फोल्ड करेंगे तो इस तरह से हमें सिंपल सा डबल फोल्ड करके यहां पे स्टीज कर लेना है तो चलिए हम इसे स्टीज करते हैं तो सबसे पहले हम यहां पे स्टीज करेंगे उसके बाद sleep को attach करेंगे तो दोनों sleep हम यहाँ पे ready कर लिए हैं अब हम पीन को खोलते जाएंगे और यहाँ पे हम stitch करते जाएंगे stitch कर लेने के बाद हम अगर इसे sleep को attach करते हैं कुर्टी या top के साथ तो ज्यादा अच्छा से finishing आता है और यह कुर्टी के साथ टॉप के साथ बहुत खुबसूरत लगता है यह वाला sleep तो आप लोग इसे जरूर try करके देखे मैं भी इसे first time ही बना रही हूँ तिसलिए मुझे थोड़ा सा यह tight लगा तिसलिए आप लोग को में बता दी कि जब हम यहाँ 2 इंच लेके sleep को cutting करेंगे तब हमें यहाँ वहाँ पे 2 इंच या 3 इंच लेके करना है वैसे यह tight नहीं है पर मुझे थोड़ा सा लग रहा है क्योंकि यह ज्यादा fitting हो गया था अब हम यहाँ पे नीचे भी फोल कर लेंगे तो यहाँ पे हम थोड़ा सा चौड़ा में फोल कर रहे हैं इससे ज्यादा अच्छा लगेगा नीचे sleep तो इसी तरह से हम दोनों sleep को stitch करके complete कर लेंगे अब हम इसे center पे cut लगा लेंगे और center से ही हम इसे कुर्टी के साथ attach करेंगे इससे finishing बहुत अच्छा आता है मैं जब भी sleep stitch करती हूँ तो यहाँ से ही हम center से ही stitch करते है तो इसी तरह से हम दोनों side को ही stitch कर लेंगे मेरा अगला वीडियो इस कुर्टी पे ही रहेगा इसे मैं भी नेक पे बनाई हूँ इसी तरह से हम दोनों side को stitch कर लेंगे यहाँ पर मेरा sleep attach हो गया है तो आप देख सकते हैं कितना खुब्सूरत देख रहा है बड़ बाई